नमस्कार साथियों आप देख रहे हैं बेद अड़क खरियाना नूज और मैं आपके साथ सत्वीर सहार है आप तस्वीरें देख रहे हैं दयानन सीनियर सेकेंडरी स्कूल नाथू सरी चोक्ता की और अगर बात करें तो इस छेतर में दोक्टर पैदा करने वाला इंजिनियर पैदा करने वाला एक बड़ा सहस्तान है लेकिन आज इसमें एक बड़े आयोजन की सूचना मिली है कि यह बहुत से जो चातर-चातरा हैं जो भिन-बिन स्कूलों में पढ़ने वाले हैं उनको यहां एक्तरित किया गया है सुबह बैनों में उनको क्योंकि आज संडे है तो इनकी द्यान उनकी जो लेकि पता चला है कि भिन-बिन स्कूलों की बचे हैं हर रोज द्यानन के पढ़ने वाले बचे यहа पहुसते हैं लेकिन आज द्यानन श्कूलों के च्टर-चातरा है उनको यहां एक तृत किया गया है और बाहर देख समें कि आख की जो पैरान से ब सर आज सुचना मिल है कि आपने पूरे चेतर के दो चेतर साथर हैं में विष्पियों पट्रों पटने वाले हैं, आपने एक बेसे क्या मामने है। सबसे पहले आपको और आपके दर्सकों को मेरा प्यारवनान नमस्कार। सर बताना चाहूंगा कि द्यानन स्कूल में हर वस जब हम एक एडमिशन करते थे अपरेल के जर्नली क्या होता है कि एक अपरेल से दाखले सुरह होते हैं पढ़ने से वन्चीद रह जाते थे तो इसको लेकर मनेजमेंट में फैसला किया कि हम जो अगला सतर है जो कि सतर दो जाटोबीस पच्चीश बोला जाएगा उस सतर में जितने बच्चों को हमें अडमिशन देना है अंदाजन हमें सतर या पिछेतर हमें अडमिशन देने हैं तो उसके लिए हमने एक एडमिशन का स्कूलरसिब टेस्ट रखा था ताकि सभी जो इच्छावान चातर है जिनकी इच्छा है कि वो देना स्कूल में पढ़ना जाते है उनको एक समान मोका का एक प्लेटफॉर्म उपलब्त करवाया जाए आज करीबन पंदरा सु बच्च बलकि द्यानन परिवार की ओर से उनको चात्र विर्ति के रूप में आतिक सही होग भी दिया जाएगा ताकि वो एक अच्छी सिक्षा में उनको हम किसी तरह से डारेक्ट इंदारेक्ट हम उनका सही होग कर पाए यह हमारा मक्षब था आज के लिए इस एक्जाम को रखने क सर अब जो बच्चे दैश्ट दे रहे हैं उनके से स्लैट को कि उनका मतलब 20 साल आप करें है कि आप से होग करें लिए को अच्छा भी है जो समाधित्यों पर आचिक पर पर कमजोर भी है तो विश्य है उसके उनकी तरह से अफोर कर पाया है उसके लिए भी बिल्कुल बिल बार उसके जब हम किसी चात्र को आज अधिमिशन दे रहे हैं तो हम उसकी जब तक सिक्षा से सम्मंदित हमारे यहां पर वो बच्चा है तब तक उसको प्रोच साल की बात की जा रही है सर सुने में आया है कि आपके जो संस्तान है उसमें जो सातर सातर हैं बाहर दूसरे जगा जाके शिक्षा गरहन करते हैं प्रेंट टीचिंग वगरह लेते हैं टीऊसर वगरह लेते हैं वह यहां भी सुईदा हैं उन्हें आप कि तरह की बलस्तू बश्वी के बाद या बलस्तू में पढ़ने वाले बच्चे अगर कोटा वगरह की बहुत तरह की देखिए क्या है कि कोटा और शिक्तर में यह नहीं करूँगा कि वहां चीशिक्षा नहीं होगी विस्वी बहुता चीशिक्षा होगी लेकिन एक परीपार्टी बन गई थी उसका कारण यह था कि पहले हमारे चेतर में जो प्रस टूस के बाद जो कॉम्पुटिशन एक्जामनेशन होते थे जैसे कि नीट का एक्जाम है आएटी का एक्जाम है उनको पढ़ाने का हमारे यह सुधा ही नहीं थी अध्यापक नहीं थे और उस तरह के महूल हमारे पास नहीं था लेकिन पिछले कुछ सालों से दयान स्कूल में इसको लेते का दिस्टिक में है मुश्कान जो मेरी थी मेडिकल साइंस में सिर्शामेगार पर्थमस्तान लेके आया था मेड की एक्जाम में हमारा जो मैक्सिम स्कोर रहा था दैट वा 680 मैं इसी वर्स की अधर बात करो इसी वर्स अभी पिछले 15 दिन पहले आएटी में का एक्जाम का र दे रहे हैं को ता जो शिकर का जो पैटन था अगर हम उसी को फोलो गरके यहां मेहनत करें तो ऐसा नहीं है कि प्रिनाम नहीं दी जा सकता है प्रिनाम के लिए जरूरी है सर एक मेडावी चात्र को क्या चाहिए एक अच्छा अध्यापक और एक अच्छी गाइड़न्स हमारा मेडिया आईटी का रिजल्ट हमने ना दिया हो सर को इक बड़ी अपर क्लास का साथ पर ऐसा हो जो कि इलिजेट हो कोटा शीकर नहीं जा सकता हो तो क्या आप 38 अस्तान उसकी में रखें अभी क्या है अभी जो मैंने आज जो प्रिक्षा रखे है उसमें मार्टर पहल है और ग्यारवी कर्षा में अगर वो आर्ट्स हो कोमार्स हो या साइंस हो तीनों स्क्रीम में किसी भी स्क्रीम में अपना कैरियर बनाना चाहता है तो उसके लिए 31 मार्च को हम दुबार से स्कोलेशिप टेस्ट रखने जा रहे हैं सिरफ उन चात्रों के लिए जो जार रुपर तक की स्कोलेशिप दूबा जो बेदावी चात्र होंगे उनको उसमें भी स्कोलेशिप दी जाएगी धन्यवाद से यह जो आप हमारे साथ देख रहे थे यह दियानन्द स्कूल की तरफ से मेनेजमेंट में मिश्री गोदारा हमारे साथ जूड़े थे जो यह पोरी मैनेजमेंट को देखते हैं उन्होंने बता दिया कि आज का जो यह तस्वीरों में दे रहे हैं यह शातर-छातर वो सारे के सारे आज यहां एक श्कोललर शीप जो है वो टेस्ट दे रहे हैं। प्रामेन जोनी सर्मारे साथ लेकिन बीच में एक बात और कहुआ है कि हमारे साथ सर जुड़ेंगे सर ये तो बात होगी सिक्सियाजी स्पोर्ट्स में भी किछ अलग करवाया जार आपकी से थान में करनाल SS International School में नेशनल लेवल के ऊपर कबड़ी की तीम, उसमें हमारी टीम सेम फैनल में हाड़ी थी, उसके बाद हमारे अथ्लेटिक्स में भी CBC कलेस्टर में, कलेस्टर में पोजिशन हैं और आगे नेशनल भी हमारे बचे गए ते उसके बाद हमारे करनाटे में जो हमारे बचे नेशनल लेवल तक इस साल गए हैं, तो इस चेवर्ड में ज़्यादा करूंगे, आज क्या टाइम है, जो नसी से दूर रहना है, तो हम अगर पढ़ाई के साथ-साथ खेल का अगर और उपयोग करते हैं, तो उनके माबापका भी सपना पूरा होता है हमारे अगर आप पेस्ट बुक पे हमारे साथ जूरे हैं, तो पेस्ट को फोलो करें धन्यवादा